में आगे बढ़ जाते हैं। वक्फ संशोधन विधेयक पर चर्चा के लिए बनी जेपीसी की में शामिल विपक्षी सांसदों ने लोकसभा स्पीकर OMBirla को पत्र लिखा है, जिसमें कि विपक्षी सांसदों ने वक्फ विधेयक को लेकर अपने अपने विचार रखने के लिए और समय देने की मांग की है। तो वहीं इस पूरे मुद्दे को लेकर के हमारी संवाददाता कंचन कनोडिया ने कांग्रेस सांसद तारिक अनवर से खास बातचीत की है। सुनवाते हैं क्या कुछ कहा है तारिक अनवर ने।
वक्फ बोर्ड पर चर्चा के लिए बनी जेपीसी की को लेकर विपक्षी सांसदों ने OMBirla, जो कि लोकसभा स्पीकर हैं, उन्हें पत्र लिखा है। इस वक्त उस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस सांसद तारिक अनवर जी। सर, आप भी उनमें हैं और आपने भी पत्र लिखा है OMBirla को, क्या कुछ है बताया जा रहा है जगदम्बिका?
नहीं, हमने OMBirla जी को नहीं लिखा है, हमने चेयरमैन जो जेपीसी के हैं जगदम्बिका पाल, उनको लिखा है। और उनको हमने यही लिखा है कि आप जो भी फैसला लें इस बात का ध्यान रखें कि जो उस कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, क्योंकि वक्फ बोर्ड जो है वो मुसलमानों से संबंधित है, मुस्लिम समुदाय से संबंधित है, तो मुस्लिम समुदाय को विश्वास में लेना चाहिए। कोई ज़बरदस्ती कोई चीज़ उनके ऊपर थोपना ये गैर मुनासिब होगा, अलोकतांत्रिक होगा।
तो सर, क्या लगता है आपको कि राय शुमारी नहीं की गई है विपक्षी सांसदों से या वापस लेना चाहिए?
नहीं, रायशुमारी की बात नहीं, मतलब राय लेनी चाहिए ना, मशवरा लेना चाहिए। देखिए, आप कोई चीज़ कर रहे हैं किसी कम्युनिटी के, जैसे किसानों का, ये सरकार ने पहली बार ऐसी बेवकूफ़ी किया ऐसा नहीं है। जब किसानों का मामला आया था तो उसी तरह से बिना किसानों को विश्वास में लिए हुए तीन कानून बना दिया, बाद में वापस लेना पड़ा। तो वो काम नहीं करना चाहिए ना। आप जिसके लिए कर रहे हैं, मजदूरों के लिए कोई काम फैसला लेने जा रहे हैं तो मजदूरों को विश्वास में लीजिए। जिस कम्युनिटी के लिए कर रहे हैं, जिस सेक्शन के लिए कर रहे हैं, उसको विश्वास में लीजिए। और बिना उसको विश्वास में लिए हुए आप ऊपर से थोपेंगे तो उसका गलत रिएक्शन होगा।
सर, चुनाव आयोग ने उपचुनाव की जो तारीख थी तेरह तारीख को, वो बीस कर दी है उत्तर प्रदेश, पंजाब और केरला में, किस तरीके से देखते हैं?
ठीक है, इलेक्शन कमीशन को जहाँ जिस तरह से अगर वो सुविधा हो रही है कि तेरह को बीस करने में तो ठीक है, लेकिन अगर सरकार के निर्देश पर किया है, भाजपा के निर्देश पर किया है, तो वो गलत है। क्योंकि इलेक्शन कमीशन को जो भी फैसला लेना चाहिए निष्पक्ष होकर लेना चाहिए।
कैमरा पर्सन आकाश के साथ मैं कंचन, news india.